आपका हमारे चैनल Healthy Lifestyle में स्वागत है। आगे बढ़ने से पहले प्लीज़ चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें। गर्मियों में हमारी सेहत की देखभाल कैसे करें, गर्मियों में हम अपनी सेहत का ख्याल कैसे रखें, इसके बारे में हम आपको इस वीडियो में बताएंगे और ये भी बताएंगे कि गर्मियों में हमें क्या-क्या नहीं खाना पीना चाहिए। गर्मियों में हमारी सेहत। गर्मियों में हमें नारियल पानी पीना चाहिए क्योंकि नारियल पानी में कैल्शियम होता है जो कि हमारी सेहत के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है और यह ठंडा भी रहता है। खासकर गर्मियों में इसको ज़रूर पीना चाहिए। कीवी, वैसे तो गर्मियों के मौसम में सारे फल लाभकारी होते हैं, लेकिन कीवी एक ऐसा फल है जो हमारे लिए एक वरदान साबित हुआ है, खासकर हृदय रोगियों के लिए, दांतों की समस्या के लिए, किडनी के मरीजों के लिए, हरी हड्डियों की बीमारी के लिए और ब्रेन के लिए। कीवी ब्लड सेल्स बनाता है, इसमें विटामिन बी और सी होता है जो हमारे शरीर के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। दही, गर्मियों में हमें सुबह, शाम और दोपहर को दही का सेवन करना चाहिए क्योंकि दही के सेवन से हमें ठंडक मिलती है। लेकिन इस बात का ज़रूर ध्यान रखें कि शाम को छः बजे के बाद दही का सेवन न करें, नहीं तो पेट की समस्याएं हो सकती हैं। जिन लोगों को चेहरे पर ऑयल ज़्यादा आता है उनको खुबानी और एप्रिकॉट का सेवन करना चाहिए क्योंकि ये दोनों ऑयल को ख़त्म कर देते हैं। नींबू पानी का सेवन ज़्यादा करें। कच्चा आम, गर्मियों में हमें कच्चे आम का पन्ना बनाकर पीना चाहिए। यह बहुत ही टेस्टी होता है और ठंडक देता है, गर्मी को ख़त्म करता है। लस्सी, लस्सी का सेवन भी लाभकारी होता है। इससे हमें लिक्विड लैक्टिक एसिड मिलता है और यह हमें फुर्ती देती है। लस्सी में खाना पचाने की शक्ति भी ज़्यादा होती है। खीरा, जिन लोगों को गर्मियों में ज़्यादा ऑयल आता है उन लोगों के लिए खीरे का सेवन करना लाभकारी होता है। यह गैस एलर्जी भी ख़त्म करने में मददगार है। खीरे में 96% पानी होता है। यह हमारे शरीर से पानी की कमी को ख़त्म करता है। कटहल, यह कद्दू जैसा होता है। इसके सेवन से ब्लड का प्रेशर कम होता है और हार्ट अटैक की समस्या कम होती है। तरबूज, तरबूज पानी का सोर्स माना जाता है क्योंकि इसमें 96% पानी होता है। तरबूज से हमें सोडियम, पोटाशियम और कैल्शियम मिलता है। गर्मियों में हमें पुदीने की चटनी का सेवन करना चाहिए क्योंकि इससे हमें ठंडक मिलती है। यह हेल्थफुल होता है।
जामुन। जामुन यूरिन में शक्कर की मात्रा कम करती है, जिसमें 95% पानी होता है। जामुन शरीर को एंटीऑक्सीडेंट देता है, इसलिए गर्मियों में जामुन का सेवन करना चाहिए। सत्तू। इसे चने, गेहूँ और जौ को पीसकर बनाया जाता है। सत्तू को पानी में मिलाकर पिएँ, गर्मी में यह रामबाण माना जाता है। आम। आम में विटामिन सी और आयरन होता है, इसका सेवन करना चाहिए। ऑयली स्किन वालों को बहुत ज़्यादा आम नहीं खाने चाहिए क्योंकि इससे पिंपल्स निकल जाते हैं। आशा है आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा। ऐसे ही और वीडियो देखने के लिए प्लीज़ हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें। Healthy lifestyle. धन्यवाद।